Hello friends, कैसी हैं आप सब? आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। मैं हूं प्रियंका और आज के वीडियो में मैं आप सबके साथ एक और अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करने वाली हूं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबको बता दूं कि मैं कोई डॉक्टर नहीं हूं, ना ही मैंने कोई डॉक्टरी की पढ़ाई करी हुई है। ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के बेस पे बना रही हूँ। तो ये वीडियो जो है मैं इसलिए बना रही हूँ क्योंकि मेरी डॉक्टर ने भी मुझे कुछ ऐसी बातें बताई थी शुरू में जो कि ध्यान में रखनी होती है प्रेग्नेंट होने के लिए, तो वही सब बातें मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले महिला को माँ बनने के लिए ज़रूरी होता है कि उसके पीरियड जो है वो रेगुलर रहें। तो जब आपके पीरियड रेगुलर रहेंगे तो आपको बहुत सारी समस्या का सामना नहीं करना पड़ता है। जैसे कि जब हमारे पीरियड रेगुलर रहेंगे, समय से रहेगा, और बहुत से लोगों में ये भी धारणा है कि अगर आपके पीरियड जो है समय से पहले आ जा रहा है तो उन्हें आगे चल के कोई परेशानी नहीं होगी, तो ऐसा नहीं है। अगर आप आपका पीरियड जो है दो चार दिन पहले भी आ जा रहा है तो भी आपको दिक्कत होगी, और अगर आपका पीरियड डेट से दो चार दिन बढ़कर आएगा तो भी आपको दिक्कत होगी। तो सबसे पहले ज़रूरी होता है कि हमारे पीरियड को रेगुलर किया जाए। जब हम एक डॉक्टर के पास अपने प्रेगनेंसी का मतलब प्रॉब्लम लेके जाते हैं कि हम प्रेग्नेंट नहीं हो पा रहे हैं, तो सबसे पहले डॉक्टर के दो ही तीन सवाल होते हैं कि आपकी एज क्या है, आपकी शादी कब हुई थी और आपके पीरियड किस तरीके से आता है। तो सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन उनका इसमें यही होता है कि आपके पीरियड कैसे आते हैं। तो जब आपके पीरियड रेगुलर रहेंगे, समय से आएगा, तो आपके ovulatioon की डेट भी आपको सही से पता चल पाएगी। तो इसलिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आपके पीरियड नियमित रूप से सही समय पर आएँ। दूसरा है हमारी उम्र। जब हम प्रेग्नेंट होना चाहते हैं तो हमारी उम्र का भी बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। जो पहले का टाइम होता था उस समय होता था कि बहुत जल्दी लड़कियों की शादी वगैरह हो जाती थी और वो जल्दी माँ भी बन जाती थी। इसीलिए पहले के टाइम में जो था बहुत ही रेयर में कोई केस होता था कि किसी को माँ बनने में परेशानी हो, और शादी होते ही एक ही साल के अंदर हर लड़की माँ बन जाती थी। लेकिन आज का वो दौर नहीं है। आज कल पढ़ाई लिखाई और बहुत सी चीज़ें होती हैं जो कि पढ़ने लिखने में ही इतनी उम्र निकल जाती है कि शादी का तो लोग बाद में सोचते हैं। लेकिन डॉक्टर के हिसाब से जो हमारे एक लड़की की शादी की उम्र होती है वो है 18 से 28 साल के बीच में उसकी शादी हो जानी चाहिए, और एक माँ बनने का उम्र भी वही होता है 18 से 28 साल के बीच का। तो जिन महिलाओं की शादी इन इस उम्र के बीच में हो जाती है उनको माँ बनने में परेशानी नहीं होती। लेकिन मेरे केस में ऐसा नहीं हुआ था। मेरी शादी तो इस बीच में हो गई थी, लेकिन मुझे माँ बनने में परेशानी हुई थी क्योंकि मेरे पीरियड्स की डेट धीरे धीरे करके वो बढ़ने लगी थी। तो अगर आपकी शादी इस बीच में हो गई है तो आप जल्द से जल्द कंसीव कर लें। तो उम्र उम्र बहुत ही मायने रखता है एक औरत को माँ बनने के लिए। उसके बाद तीसरा है, अगर आपकी शादी जो है 28 साल से पहले और या फिर 28 साल के बाद जब भी हो तो आपकी जो भी पहली प्रेगनेंसी हो उससे आपको अबॉर्ट नहीं करना है। बहुत से कपल ये गलती करते हैं कि वो सोचते हैं कि पहले अभी अपना करियर और बना लें और बना लें, उस चक्कर में वो अपनी प्रेगनेंसी अगर उन्हें होती भी है तो वह उसे अवॉइड कर देते हैं। तो ये गलती नहीं करनी है। अगर आपको प्रेगनेंसी हो गई है तो उसको हो जाने दें। अगर आप अबॉर्ट कर देंगे तो आगे चल के आपको उसके लिए 10 साल तक वेट करना पड़ सकता है। तो इसलिए ये गलती बिल्कुल भी ना करें। अगर आपकी शादी हो गई है तो आप उसको जल्दी से जल्दी प्रेगनेंसी कर लें। बहुत से कपल होते हैं जिनकी शादी होते ही, ज़्यादातर लड़कियों में ये होता है कि शादी होते ही उनका वज़न बढ़ना शुरू हो जाता है। तो ये गलती नहीं करनी है। अगर वज़न आपका बढ़ जाएगा तो उससे भी बहुत ज़्यादा परेशानियाँ होती हैं। वज़न बढ़ने से सबसे पहले हमारा थायराइड होता है। थायराइड होने के बाद हमारे बच्चेदानी पे भी बहुत असर पड़ता है हमारे वज़न का, जिससे हमारे बच्चेदानी में सिस्ट वगैरह जम जाती है और हमारे ट्यूब पे भी काफ़ी असर पड़ता है वज़न बढ़ने का। तो वज़न को हमेशा नियंत्रित रखना चाहिए। उसके बाद है हमारे ओवुलेशन की जानकारी होना। अगर हमारे पीरियड की डेट ठीक है और पीरियड हमें पता है कि हमारे पीरियड इस डेट पर आएगा, तो हमें अपने ओवुलेशन का भी सही जानकारी हो जाता है कि हमारे ओवुलेशन कब होंगे। तो डॉक्टर्स के अनुसार अगर ओवुलेशन के टाइम पर इंटीमेट हुआ जाए तब फिर प्रेग्नेंट होने के चांसेस 60 से 70 प्रतिशत तक बढ़ जाते हैं। तो हमें अपने ओवुलेशन का पता होना बहुत ही ज़रूरी होता है। और ओवुलेशन की जो डेट है वो हमारे नेक्स्ट पीरियड के दो हफ्ते पहले की होती है, अगर आपके पीरियड रेगुलर है तब। नेक्स्ट है नशे की लत। नशा किसी भी प्रकार का हो सकता है, कोई ज़रूरी नहीं है कि नशा शराब और सिगरेट या फिर इन्हीं सब चीज़ों का हो। नशा महिला लोगों को सबसे ज़्यादा होता है, चाय, कॉफ़ी, नमकीन, इन सब चीज़ों का नशा उन्हें होता है। तो अपनी डाइट को सही रखें, हमें डाइट में क्या खाना है क्या नहीं खाना है इस बात का ध्यान रखें।
और अगर आपको परेशानी नहीं भी है तो भी आप अपना ध्यान रखें, अपने शरीर का ध्यान रखें। तो किसी भी प्रकार का अगर आप नशा करते हैं तो सबसे पहले उसे छोड़ देना चाहिए, चाहे वो महिला हो या पुरुष, दोनों के लिए ये बात ज़रूरी है। अगर आप किसी भी प्रकार का नशा करते हैं तो उससे दूर रहें। उसके बाद नेक्स्ट है कि किसी भी प्रकार की अगर आप गर्भ निरोधक गोलियाँ खा रहे हो तो उसको बंद कर देना चाहिए। अगर आप प्रेग्नेंट होना चाहते हो उसके साल भर पहले से ही, और अगर आप गर्भ निरोधक गोली खाते हो तो उससे भी आपको आगे चल के प्रेग्नेंट होने में परेशानी हो सकती है। अगर गोली का सेवन कर रही हो तो अभी ही बंद कर दीजिए उसको, उसको नहीं खाना चाहिए।
नेक्स्ट है तनाव। किसी भी तरीके का अगर आप टेंशन ले रहे हैं या किसी बात को ज़रूरत से ज़्यादा सोच रहे हैं, उससे भी आपकी पूरी बॉडी पे असर होता है और आपके पीरियड पर भी इसका असर बहुत पड़ता है। तो अगर आप प्रेग्नेंट होना चाहती हैं तो ज़रूरत से ज़्यादा सोचना बंद कर दें और टेंशन लेना कम कर दें। खासकर जब आपके एवोल्यूशन डेज़ चल रहे हों तब आपको ज़्यादा टेंशन नहीं लेना चाहिए और किसी भी बात को ज़रूरत से ज़्यादा नहीं सोचना चाहिए। तो ये थी कुछ बातें जो कि हमें माँ बनने से पहले पता होनी चाहिए और हमारे डॉक्टर्स भी हमको इन बातों को बताते हैं जब हम माँ बनना चाहते हैं। तो I hope आज का वीडियो आप सबको अच्छा लगेगा। अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। अगर आप मेरे चैनल पे नए आई हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर मत जाएगा। Thank you so much for watching my video. Bye bye.